हेलो एवरीवन मित्रों, सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती के लिए जो आपका सब्जेक्ट है एसएसटी यानी कि सेकंड पेपर, उसके मॉडल पेपर पे अध्ययन कर रहे हैं। मैंने आपको इससे पहले तीन मॉडल पेपर करवा दिए हैं, जिसको आप देखना चाहते हैं तो RPC SST model paper के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें जाकर आपको सारे मॉडल पेपर मिल जाएंगे। आज हम मॉडल पेपर नंबर तीन के जो बचे हुए पचहत्तर क्वेश्चन हैं उस पर चर्चा करेंगे। मित्रों, आपको एग्जाम से पहले पहले बीस मॉडल पेपर आपको इसी चैनल पर करवा दूंगा, आप मेरे साथ कंटिन्यू इसी तरीके से बने रहिएगा। आपके ये सारे मॉडल पर आपके सिलेबस अकॉर्डिंग ही करवाए जा रहे हैं, आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। नमस्कार, मैं राजेंद्र सभी का स्वागत करता हूं Kalam civil service YouTube channel में। सभी मित्र वीडियो को लाइक कर दें तथा अपने दो, दोस्तों तक भी शेयर कर दें। जो नए मित्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मित्रों, अपने यूट्यूब चैनल के नाम से टेलीग्राम चैनल बना हुआ है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं यदि आप वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो। चलते हैं क्वेश्चनों की तरफ। पहला क्वेश्चन है जी आपके स्क्रीन के ऊपर, असंलग्नता का विचार है, यथार्थ आंदोलन है, इतिहास में परिवर्तन लाने वाली बड़ी शक्ति है, यह किसने कहा था? तो मित्रों, यह कहने वाले व्यक्ति कौन थे? मार्शल टीटो, इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू या कर्नल नासिर। तो ये जो कहने वाले व्यक्ति थे कर्नल अपने जवाहरलाल नेहरू थे। कौन थे मित्रों? जवाहरलाल नेहरू थे। सी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। 77 नंबर क्वेश्चन है जी आपके स्क्रीन के ऊपर। मित्रों, आज क्या करेंगे अपन, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन हल करेंगे, तो आप मेरे साथ बिल्कुल बने रहिएगा। हाँ जी, अपने क्षेत्र को देश अथवा राज्य की तुलना से अधिक अपना माना क्षेत्रवाद का भाव है, सकारात्मक, नकारात्मक, भाव विहीन या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर होने वाला है? इस क्वेश्चन का आंसर होने वाला है आपका नकारात्मक। क्या हो जाएगा मित्रों? नकारात्मक। बी नंबर आंसर क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा मित्रों। 78 नंबर क्वेश्चन है। हाँ जी, मैंने ये एसएसटी के लिए मॉडल पर लेकर आ रहा हूँ मित्रों, 20 मॉडल पर लेकर आऊँगा। और ये आप भी ध्यान रखिएगा, अपन जो फर्स्ट पेपर है आपका उसके मॉडल पर मैं आपके साथ साथ करवा रहा हूँ, तो वो भी 20 मॉडल पर करवा दूंगा। उसके लिए भी आपकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, जो पुरानी वीडियो है वो भी आप जाके देख सकते हैं। सामाजिक परिवर्तन की चुनौती एवं प्रत्युत्तर सिद्धांत का प्रतिपादन किया स्पेंगलर, टॉयनबी या परेटो या सोरोकिन। दोस्तों, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा टॉयनबी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बी नंबर आंसर क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा मित्रों। 79 क्वेश्चन है, लेविरेट से बोध होता है भाइयों तथा बहनों में विवाह, मृत पति के भाई तथा उसकी विधवा स्त्री का विवाह। तो मित्रों, इस जो लेविरेट से इस, इसका अर्थ जो होता है बी नंबर हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। मृत पति के भाई अथवा उसकी विधवा स्त्री का विवाह, ये लेविरेट का क्या होता है, अर्थ होता है मित्रों। हाँ जी, अस्सी क्वेश्चन है, देखिएगा अस्सी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, किसने लिखा है कि एक व्यक्ति के आठ प्रकार के प्राथमिक, तैंतीस प्रकार के द्वितीय और एक सौ इक्यावन प्रकार के ट्रिक तृतीयक संबंधी होते हैं। तो ये किसने कहा था मित्रों? ये जेपी मंडोक या मॉर्गन या करवे या पार्सन नहीं, किसने कहा था मित्रों? हाँ जी, ये कहने वाले थे जेपी, हाँ जी मंडोक थे मित्रों, जेपी मंडोक थे इसकी ये कहने वाले व्यक्ति। 81 नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर, सुमेलित करना आपको देखेगा, ये क्वेश्चन आप इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा पहले तो, है ना, आपके एग्जाम से लिहाज से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होने वाला है। हाँ जी, तो आपको मैं बता देता हूँ, जो नए मित्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सारे मित्र मिलकर एक बार वीडियो को जरूर लाइक कर दें मित्रों। हाँ जी, हिंदू विधवा जो पुनर्विवाह अधिनियम है ये कब होता है? ये होता है अठारह सौ छप्पन के अंदर मित्रों। कब होता है? अठारह सौ छप्पन के अंदर। इसका कनेक्शन हो जाएगा अठारह सौ छप्पन में। शारदा एक्ट कब बना था? जो शारदा एक्ट बनता है वो मित्रों कब बनता है? उन्नीस सौ उनतीस के अंदर। विशेष विधवा जो अधिनियम है मित्रों वो बनता है आपके उन्नीस सौ चौपन के अंदर, है ना। दहेज निरोधक जो अधिनियम है वो आपका उन्नीस सौ इकसठ के अंदर है। तो ये सारे आपको मिलान करने थे जो चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, ये डी नंबर आंसर हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा साहब, है ना। 82 नंबर की तरफ बढ़ते अपन। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? समाज में संघर्ष और सहयोग दोनों है, समाज में केवल सहयोग है, समाज में केवल संघर्ष है, समाज में न सहयोग है और न संघर्ष है। तो आपको सत्य कथन की पहचान करनी है मित्रों। हाँ जी, सत्य कथन की पहचान करनी है तो सत्य कथन क्या हो जाएगा? सत्य कथन हो जाएगा समाज में संघर्ष और सहयोग दोनों हैं। आपका एक नंबर आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। हाँ जी, समाज में संघर्ष भी है और सहयोग भी है मित्रों, ये भी आप पर देखने को मिल जाता है अपना। एक नंबर आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। 83 नंबर क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर मित्रों। मैं बार बार नहीं कहूंगा कि आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आप ये काम बिना कहीं कर दिया करो। मैक्स वेबर के अनुसार वर्ग है, वर्ग क्या है? श्रेणी, परिस्थिति समूह है, सामाजिक समूह है, सेकंड समूह है दोस्तों। तो बताइएगा वर्ग क्या है? तो वर्ग है परिस्थिति समूह है। क्या मित्रों? वर्ग है परिस्थिति समूह है। 84 नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर। विलासी वर्ग की अवधारणा का प्रतिपादन किया था मित्रों। जो विलासी वर्ग था उसकी अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था? तो बताइए किसने किया था? वो किया था आपका टी वेबलेन ने किया था मित्रों। टी वेबलेन ने किया था किसका? विलासी वर्ग की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था? टी वेबलन ने। एक नंबर आंसर आपका राइट हो जाएगा। दोस्तों अपने आंसरों की मिलान करते रहिएगा और अंतिम में मुझे अपना स्कोर जरूर बता दीजिएगा, है ना। आपकी तैयारी कैसी है, आप इस मॉडल पेपर के अंदर भाप सकते हैं अपनी तैयारी, है ना। 85 नंबर क्वेश्चन है, किसने ग्रामीण समाज को तीन भाग मालिक, किसान और मजदूर में वर्गीकृत किया था? आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि जो ग्रामीण समाज के तीन भाग बंटे हुए हैं, मालिक, किसान और मजदूर, ये किसने वर्गीकृत किया? आंद्रे डेनियल थार्नर या एक जी बेली या एम एन श्री निवास मित्रों। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डेनियल थार्नर हो जाएगा। क्या हो जाएगा मित्रों? डेनियल थार्नर ने, है ना, तीन भागों में ग्रामीण समाज को वर्गीकृत किया था। 86 नंबर क्वेश्चन है मित्रों। अपन क्या कर रहे हैं, कम समय में ज्यादा क्वेश्चन हल कर रहे हैं, तो आप क्या करना हमारे साथ जरूर बने रहिएगा मित्रों, अपने क्वेश्चनों को मिलान करते रहिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी एक सेकंड समूह की विशेषता नहीं है? द्वितीयक समूह की विशेषता नहीं पूछेगी आपसे, तो नहीं वाला जो ऑप्शन है हमें वो चुनना है। बड़ा आकार, अप्रत्यक्ष संपर्क, शारीरिक समीपता, अस्थायी संबंध। तो जो शारीरिक समीपता है दोस्तों ये सेकंड समूह में अपन इसको शामिल नहीं करेंगे। सी नंबर आंसर हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी आपके स्क्रीन के ऊपर, आइडियोलॉजी ऑफ यूरोपिया नामक पुस्तक किसने लिखी थी? ये पुस्तक बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है, तो आप इस क्वेश्चन को लगा लो पहले तो इंपॉर्टेंट, फिर इस क्वेश्चन का आप आंसर दीजिएगा। Karl Marx, C Wright Mills, Herbert Spencer या हेगल ने दोस्तों।
ये जो आइडियोलॉजी ऑफ यूरोपीय पुस्तक है, ये इस, ये लिखने वाले व्यक्ति कौन थे मित्रों? हाँ जी, कार्ल मेन थे। कौन थे मित्रों? कार्ल मेन आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका, है ना, कार्ल मेन थे। 88 नंबर क्वेश्चन है, पति शब्द, जो पति शब्द होता है वो इंगित करता है, किसको इंगित करता है? भूमिका, परिस्थिति को, अर्जित परिस्थिति को या एक सामाजिक पद को। जो पति जो शब्द होता है मित्रों वो किसको इंगित करता है? वो करता है अर्जित परिस्थिति को करता है। किसको करता है? अर्जित परिस्थिति को करता है। आप हमेशा के लिए याद रखिएगा। 89 नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर मित्रों, जाति की उत्पत्ति के प्रजातीय सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। तो जाति की उत्पत्ति के प्रजातीय जो सिद्धांत था उसका प्रतिपादन निम्न में से को किसने करा था? तो वो हर्बर्ट रिजले ने करा था। किसने करा था? हर्बर्ट रिजले ने साहब, है ना। अपने क्वेश्चन का मिलान करते रहिएगा मित्रों। 90 नंबर क्वेश्चन है, मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडिया ट्रेडिशन पुस्तक के लेखक कौन है? ये पुस्तक के आपसे लेखक पूछे गए I P Desai, A R Desai या योगेंद्र सिंह या आंद्रे बेते। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है योगेंद्र सिंह। दोस्तों क्या हो जाएगा? ये पुस्तक के जो लेखक हैं वो है आपके योगेंद्र सिंह। ये पुस्तक इंपॉर्टेंट है मित्रों, तो पुस्तक से आपसे क्वेश्चन बनेगा, तो ये पुस्तक भी यहाँ पर लगा लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। 91 नंबर क्वेश्चन है आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर, किसने कहा है कि प्राथमिक समूह मानव प्रकृति की नर्सरी है? तो किसने कहा है दोस्तों? प्राथमिक जो समूह है वो क्या है? मानव प्रकृति क्या है? नर्सरी है। ये कहने वाला व्यक्ति कौन था? ये कहने वाला व्यक्ति था कुल्ले। कौन था मित्रों? कुल्ले व्यक्ति था ये कहने वाला। 92 नंबर क्वेश्चन है, किसके अनुसार समाजशास्त्र एक परिशुद्ध अथवा सैद्धांतिक विज्ञान है, व्यवहारिक विज्ञान नहीं है? तो ये कहने वाले व्यक्ति कौन थे? तो ये कहने वाले व्यक्ति थे दोस्तों रॉबर्ट बिरस्टेड थे। कौन थे? रॉबर्ट बिरस्टेड थे। किसने क्या कहा था? समाज शास्त्र एक क्या है? परिशुद्ध अथवा सैद्धांतिक विज्ञान है, न कि व्यवहारिक विज्ञान मित्रों। 93 नंबर क्वेश्चन है, किसने समाजशास्त्र को विज्ञानों की रानी की संज्ञा दी है? तो समाजशास्त्र को विज्ञानों की रानी संज्ञा किसने करी है? तो मैक्स वेबर ने, टीबी बोटोमोर ने या गिंडीज ने या ऑगस्ट काम्टे ने मित्रों। तो ऑगस्ट काम्टे वो व्यक्ति थे जिसने क्या कहा था? जिसने समाजशास्त्र को क्या कहा था? विज्ञानों की रानी कहा था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मित्रों। 94 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। जल्दी से क्वेश्चन अपन जल्दी क्वेश्चन हल करेंगे, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन हल करने की कोशिश कर रहे हैं मित्रों, और अब कोशिश क्या अपन कर लेंगे मित्रों, आप यदि हमारा साथ निरंतर ऐसे देते रही तो। निम्न में से कौन राष्ट्र के समक्ष प्रमुख चुनौती नहीं है? तो राष्ट्र के समक्ष प्रमुख चुनौती नहीं है, इनमें से बताइएगा सांप्रदायिकता, भाषावाद, जातिवाद या वेश्यावृत्ति। साहब जो राष्ट्र के सामने जो चुनौती नहीं है ना, वो आपकी वेश्यावृत्ति, ये कोई चुनौती नहीं मित्रों, ये सारी क्या आपकी ये चुनौतियां हैं, लेकिन ये क्या आपकी चुनौती नहीं है। तो नहीं पूछा गया, डी नंबर आंसर क्या कर लीजिएगा, आपका राइट हो जाएगा मित्रों। 95 नंबर क्वेश्चन आपकी मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर, टेकचंद समिति का संबंध है, बताइएगा टेकचंद समिति का संबंध भ्रष्टाचार से, छात्र असंतोष, निर्धनता या उपरोक्त सभी। जो सब टेकचंद जो समिति है उसका जो संबंध हो जाएगा भ्रष्टाचार से हो जाएगा। किससे हो जाएगा मित्रों? भ्रष्टाचार से इनका संबंध हो जाएगा। 96 नंबर क्वेश्चन है आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर, देखिएगा और इसको रीड करिएगा। लोक प्रशासन में वे समस्त क्रियाएं सम्मिलित होती है जिनका उद्देश्य आधिकारिक सत्ता द्वारा निर्धारित लोक नीतियों की पूर्ति या उनके क्रियान्वयन से है। कथन किसका है ये मित्रों? L D White, Luther Gulick, Herbert Simon या हेनरी फेयोल। हाँ जी, तो ये क्वेश्चन का जो आंसर होने वाला है, ये जो कथन देने वाले व्यक्ति कौन थे? एल डी वाइट थे मित्रों। कौन थे? एल डी वाइट ने ये कथन दिया था। तो 96 का जो आपका राइट क्वेश्चन होने वाला वो आपका हो जाएगा एल डी वाइट कर लीजिएगा। हाँ जी, 97 नंबर क्वेश्चन है आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर। लोक प्रशासन का काम कानून को सविस्तार व्यवस्थित रूप से लागू करना है। तो ये किसने कहा था? ये कहने वाले व्यक्ति थे Woodrow Wilson, L D White या लूथर गुलिक या ग्लेडन। दोस्तों ये लोक प्रशासन का काम कानून को सविस्तार व्यवस्थित रूप से लागू करना है, ये कहने वाले व्यक्ति थे वुड्रो विल्सन थे। कौन मित्र थे? वुड्रो विल्सन थे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर आंसर आप इसका राइट आंसर कर लीजिएगा। 98 नंबर क्वेश्चन देखेगा, पोर्ट्स कॉर्ब शब्द के रचयिता कौन है? तो पोर्ट्स कॉर्ब शब्द के रचयिता कौन हो जाएंगे? हाँ जी, कौन होते हैं दोस्तों? तो बताइएगा, लूथर गुलिक। हाँ जी, लूथर गुलिक हो जाएंगे। कौन से शब्द के? पोर्ट्स कॉर्ब शब्द के क्या हो जाएंगे? आपके रचयिता हो जाएंगे मित्रों। 99 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, पोस्ट कॉर्ब ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, उसमें जो आर होता है, ये आर जो लिखा हुआ है मित्रों, ये आर है ना, इसका सूचक, ये किसका सूचक है मित्रों? इसका सूचक बताना, राजस्व सूचना देना, ये संकट या यथोचित। दोस्तों जो आर होता है, आर का मतलब होता है सूचना देना मित्रों। क्या देना? सूचना देना। बी नंबर आंसर आपके क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। सौ नंबर क्वेश्चन देखिएगा, लोक प्रशासन एक विज्ञान है, इसका खंडन किसने करा था? तो इसका खंडन करने वाले व्यक्ति कौन थे मित्रों? हाँ जी, उर्वरिक थे, रॉबर्ट डहल थे या गुलिक थे या इनमें से कोई नहीं। लोक प्रशासन का विज्ञान है, इसका खंडन करने वाले व्यक्ति थे वो कौन थे? वो व्यक्ति थे रॉबर्ट डहल थे मित्रों। कौन थे? हाँ जी, रॉबर्ट डहल। हाँ जी, अभी 100 क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए हैं, 101 नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर ये आपका क्वेश्चन है, प्रशासन की भूमिका में बढ़ोतरी निम्न में से किस कारण नहीं हुई है? तो कौन सा कारण है जिसमें प्रशासन में भूमिका बढ़ोतरी नहीं हुई है? तो कारण क्या देखेगा? हाँ जी, तो कारण इसका ये है अफसरशाही सत्ता के लिए लालसा मित्रों, ये कारण हो गया इसका, है ना। अफसरशाही सत्ता के लिए क्या है? लालसा, इस वजह से क्या बढ़ोतरी नहीं हुई है। तो बी नंबर आंसर कर लीजिएगा इसका करेक्ट आंसर मित्रों। हाँ जी, अगला क्वेश्चन है 102 नंबर, एक विश्व के रूप में लोक प्रशासन का जन्म हुआ है। तो लोक प्रशासन का जन्म कैसे हुआ? भारत, फ्रांस, यूके या यूएसए के अंदर? हाँ जी, तो ये कहाँ होता है मित्रों? ये होता है यूएसए में होता है। कहाँ होता है लोक प्रशासन का जन्म? यूएसए के अंदर, है ना। डी नंबर आंसर क्या कर लीजिएगा। हाँ जी, 102 का डी नंबर आंसर आपका राइट हो जाएगा। हाँ जी, अगला क्वेश्चन देखेगा, एक साझा उद्देश्य की पूर्ति के लिए प्रत्येक मानव सभा संगठन का रूप है, ये कथन देने वाले व्यक्ति कौन थे? साइमन, गुलिक, मुन्ने या चेस्टर बर्नार्ड। तो ये जो कथन देने वाले व्यक्ति थे वो थे आपके कौन मित्रों? मुन्ने थे। कौन थे मित्रों? मुन्ने थे। सी नंबर आपका क्या हो जाएगा? आंसर करेक्ट हो जाएगा। 104 नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा, एक कर्मचारी को सिर्फ अपने श्रेष्ठतर से ही आदेश मिलना चाहिए, ये सिद्धांत है। तो ये सिद्धांत किसका है मित्रों? हाँ जी बताइएगा। हाँ हाँ जी 104 नंबर क्वेश्चन को तो पहले आंसर देख लीजिए क्या हो जाएगा। हाँ जी, इसका जो एक कर्मचारी को सिर्फ अपने श्रेष्ठ श्रेष्ठ स्तर से ही आदेश मिलना चाहिए सिद्धांत है, ये सिद्धांत है आदेश की एकता मित्रों। क्या होता है इसका आंसर? आदेश की एकता। हाँ जी, बी नंबर आंसर कर लीजिएगा। 105 नंबर क्वेश्चन है आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर, निर्णय निर्माण के 11 स्तरों का प्रतिपादन किसने करा था? जो निर्णय निर्माण के जो 11 स्तर होते हैं मित्रों, उसका जो प्रतिपादन किसने किया था बताइए, कौन थे इसमें से? हाँ जी, इसका आंसर हो जाएगा ई बैंक। क्या हो जाएगा? ई बैंक। ई बैंक व्यक्ति था जिसने निर्णय निर्माण के 11 स्तर का प्रतिपादन करा था दोस्तों। 106 नंबर क्वेश्चन है आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर, बिहेवियर चॉइस मॉडल किसने दिया दोस्तों? Simon, Bernard, Maslow, Herzberg. आपके लिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, टॉप टॉप आपके लिए क्वेश्चन लेकर आए मित्रों, आपके एग्जाम के लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होने वाले हैं। आप ये क्लास अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें मित्रों। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं यदि करना चाहते हैं तो, यदि वीडियो पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो। बिहेवियर चॉइस मॉडल किसने दिया था? साइमन, बर्नार्ड, मैस्लो या हर्जबर्ग ने दोस्तों। ये दिया था साइमन ने दिया था। किसने दिया था? साइमन। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 107 नंबर क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, the science of modelling youth tooth रचना है साइमन ड्रोर, एतिजानी या ली डब्लूम। तो ये कथन, ये अपनी जो पुस्तक है ये the science of modelling to रचना किसकी है? ये रचना हो जाएगी साइमन, किसकी हो जाएगी मित्रों? हाँ जी, लिन डब्ल्यू जी हो जाएगी दोस्तों। किसकी हो जाएगी? लिन डब्ल्यू की ये रचना हो जाएगी। 108 नंबर क्वेश्चन देखेगा, अभिप्रेरणा का द्विकारक सिद्धांत दिया था। अभिप्रेरणा का जो द्विकारक सिद्धांत है ये किसने दिया था मित्रों? हाँ जी, इसका भी क्वेश्चन है, इसका क्वेश्चन का आंसर आ चुका है, हर्जबर्ग द्वारा दिया गया मित्रों। किसके द्वारा दिया गया ये क्वेश्चन? हाँ जी, हर्जबर्ग के द्वारा अभिप्रेरणा का जो द्विकारक सिद्धांत है वो दिया गया था आपका। 109 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, स्वतंत्र भारत में राजनीतिक कार्यकारिणी और लोक सेवकों के मध्य संबंध इसलिए बिगड़े हैं क्योंकि, इसका कारण क्या मित्रों? इसका कारण यह है कि नियम निर्माण शक्तियों की साझेदारी की समस्या उभरी है। तो आपका क्या आंसर हो जाएगा? सी नंबर आंसर क्या हो जाएगा आपका? करेक्ट हो जाएगा मित्रों। 110 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों को कहा जाता है। तो जो भारतीय अपने प्रशासनिक सेवा के जो अधिकारी होते हैं, जो आईएएस वगैरह होते हैं, उनकी बात चल रही है, उन अधिकारियों को क्या कहा जाता है? उनको, उन अधिकारियों को कहा जाता है सामान्य। क्या कहते हैं? सामान्य कहते हैं। ठीक है, एक नंबर आंसर आपका सही हो जाएगा। किस प्रशासनिक व्यवस्था में सामान्य प्रशासन की प्रधानता है? फ्रांस, रूस, अमेरिका या ब्रिटेन? दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ब्रिटेन हो जाएगा। क्या हो जाएगा मित्रों? ब्रिटेन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 111 नंबर का। हाँ जी, भारत में लोकपाल एवं लोकायुक्त पदों की स्थापना का सुझाव देने वाले आयोग का नाम क्या था मित्रों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिएगा आप, इसको क्या लगा लीजिएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिएगा 112 का। तो इसका जो आयोग था वो था एआरसी दोस्तों। क्या था? एआरसी इस आयोग का नाम था मित्रों। एक सौ तेरह नंबर क्वेश्चन देखेगा, श्रुति किसे कहा जाता है? श्रुति उपनिषदों को कहते हैं, वेदों को कहते हैं, गीता को कहते हैं, ब्रह्मपुत्र को कहते हैं। जो श्रुति है दोस्तों किसको कहते हैं? वेदों को कहते हैं। किसको कहते हैं मित्रों? हाँ जी, वेदों को कहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर आंसर। त्रिविद्या कहा जाता है। त्रिविद्या तीनों वेदों के ज्ञाता कहते हैं, तीनों लोकों के ज्ञाता कहते हैं, तीनों कालों के ज्ञाता कहते हैं, प्रस्थानत्रयी के ज्ञाता कहते हैं।
दोस्तों ये त्रयवेदी है, त्रैविद्या है, ये कहते हैं तीनों वेदों के ज्ञाता को कहते हैं मित्रों। किसको कहते हैं? तीनों वेदों के ज्ञाता को कहा जाता है। 115 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, उपनिषदों के प्रतिपाद्य विषय हैं। उपनिषदों के जो प्रतिपाद्य विषय क्या हैं? ब्रह्मा, आत्मा, जीव या जगत। दोस्तों जो उपनिषदों के प्रतिपादक जो विषय हैं वो क्या हो जाएंगे आपके? ब्रह्मा भी हैं, विषय है, आत्मा भी होता है, जीव भी होता है, जगत भी होता है। इसका मतलब ये चारों होते हैं मित्रों। तो चारों सी नंबर आंसर क्या हो जाएगा हमारा? करेक्ट हो जाएगा। 116 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, उपनिषदों के अनुसार ब्रह्मा के पंचकोश में सम्मिलित है। तो ब्रह्मा जी के पंचकोश में क्या सम्मिलित है देखिएगा, अन्ना में ये है, प्राण में ये भी शामिल है, मनो में ये भी है, विज्ञान में ये भी शामिल है, आनंद में। दोस्तों ये सारे क्या हो जाएंगे आपके शामिल हो जाएंगे। डी नंबर आंसर क्या हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। 117 नंबर क्वेश्चन देखेगा, सद्गुणों की एकता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। सद्गुणों की जो एकता का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले व्यक्ति कौन थे? सुकरात, अरस्तु, प्लेटो या, या लाइबनिज। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सुकरात। दोस्तों कौन थे? सुकरात थे। सद्गुणों की एकता के सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले व्यक्ति थे सुकरात। याद कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को ध्यान से। 118 नंबर क्वेश्चन है, देकार्त के अनुसार सत्य ज्ञान के लक्षण क्या हैं? तो सत्य ज्ञान के लक्षण पूछेंगे वो भी आपके देकार्त के अनुसार। तो सुस्पष्टता भी था इसका लक्षण दोस्तों, और सुभिन्नता भी था। तो आपके ये दोनों हो जाएंगे। इसका मतलब आपका सी नंबर आंसर क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा। उपरोक्त दोनों ही क्या है अपने देकार्त के अनुसार सत्य ज्ञान के क्या है ये लक्षण है मित्रों। 118 नंबर का सी नंबर आंसर करेक्ट कर लीजिएगा। देकार्त के अनुसार प्रद्रव्य या निरपेक्ष द्रव्य है, आत्मा, ईश्वर, शरीर या मन है। तो बताइएगा देकार्त के अनुसार जो प्रद्रव्य या निरपेक्ष द्रव्य क्या है? क्या है मित्रों? हाँ जी, ईश, ये हो जाएगा आपका ईश्वर। बी नंबर आंसर क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा। 120 नंबर क्वेश्चन है मित्रों आपके, देकार्त हैं। देकार्त क्या है? भौतिकवादी है या प्रयोजनवादी है या प्रत्ययवादी है, वस्तुवादी है मित्रों। जो देकार्त है मित्रों क्या है वो देकार्त अभी क्या हो जाएंगे आपके वस्तुवादी हो जाएंगे। क्या हो जाएगा? डी नंबर आंसर क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाता है इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उपयोगितावाद के समर्थक दार्शनिक है। जो उपयोगितावाद जो सम, उसके समर्थक दार्शनिक कौन से हैं इनमें से? Jeremy Bentham, John Stuart Mill या हेनरी सिजविक या उपरोक्त सभी दोस्तों। जो उपयोगितावाद के जो दस समर्थक हैं वो कौन कौन से हैं? जर्मी बेंथम भी हो जाएंगे आपके, जॉन स्टुअर्ट मिल भी हो जाएंगे और हेनरी सिजविक भी हो जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? डी नंबर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है मित्रों। उपयोगितावाद के समर्थक दार्शनिक तीनों ही आपके हो जाएंगे। अब निम्न में से सत्य कथन की आपको पहचान करनी है मित्रों। तो सत्य कथन कौन कौन सा है? बेंथम सुखों में केवल मात्रात्मक भेद बताते हैं, तो ये सही है। मिल सुखों में मात्रात्मक और गुणात्मक भेद मानते हैं, तो ये भी सही है आपका। हाँ जी, बेंथम केवल शारीरिक सुख को महत्व देते हैं मित्रों, ये भी आपका सही हो जाएगा। मिल शारीरिक सुख के स्थान पर मानसिक व बौद्धिक सुख को अधिक महत्व देते हैं दोस्तों। तो ये सारे जो कथन है हमारे, वो हमारे सारे कथन क्या हो जाएंगे आपके सत्य हो जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर। क्या हो जाएगा मित्रों? एक नंबर हो जाएगा। जो सत्य कथन की हमने पहचान करनी थी, एक नंबर हमारा क्वेश्चन एक नंबर हमारा आंसर राइट हो जाएगा। एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन है, उपयोगितावाद के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा दंड देने का उचित कारण नहीं है? तो उचित कारण इनमें से नहीं है जो दंड देने का है। हाँ जी, जो दंड अन्य लोगों को वैसा अपराध करने से रोकता है मित्रों, ये तो सही है, है ना। दंड इसलिए दिया जाना चाहिए कि अपराध किया जाए, किया गया है। हाँ जी, तो उचित कारण नहीं पूछा गया, हमें नहीं बताना, दंड अपराध के भावी विकारों को वैसा अपराध करने से रोकता है, तो ये है आपका दोस्तों, ये उचित कारण नहीं है मित्रों। सी नंबर आंसर आप इस क्वेश्चन का राइट कर लीजिएगा। एक सौ चौबीस नंबर क्वेश्चन है मित्रों, कांट नैतिक दृष्टि से किन कर्मों को शुभ मानते हैं? जो भी दोस्त अपने चैनल पे पहली बार आया है मित्रों और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो मित्रों, और अपने दोस्तों तक भी चैनल ये जरूर शेयर करें। हाँ जी, कांट नैतिक दृष्टि से किन कर्मों को शुभ मानते हैं? स्वार्थ वंश के किए गए कर्म, शुभ संकल्प या कर्तव्य चेतना से प्रेरित कर्म, या इच्छा संवेग भावना से प्रेरित कर्म, या उपयुक्त सभी। दोस्तों जो कांट नैतिक दृष्टि से किन कर्मों को शुभ मानते हैं वो मानते हैं आपके शुभ संक-, शुभ संकल्प या कर्तव्य चेतना से प्रेरित कर्म क्या मानते हैं? कांट नैतिक दृष्टि से शुभ मानते हैं मित्रों। एक सौ पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, कांट के नीति शास्त्र की तुलना किस भारतीय विचारधारा से की जा सकती है? तो नीति शास्त्र की तुलना पूछी है कांट के अनुसार, तो ये आपका आंसर हो जाएगा गीता से, गीता से इसकी तुलना की जा सकती है मित्रों। एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर मोबाइल के। हाँ जी, तीन ऋण और पंच महायज्ञ का संबंध किस आश्रम से था दोस्तों? तीन ऋण और पंच महायज्ञ, इसका संबंध बताना आपको, तो किस किससे होता? ब्रह्मचार्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ या संन्यास दोस्तों, इसका संबंध हो जाएगा आपका गृहस्थ से हो जाएगा। किससे हो जाएगा मित्रों? गृहस्थ से हो जाएगा इसका संबंध। एक सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के, आपको सूची दे रखी है एक और दो, इनको आपको सम्मिलित करना है। ज्ञान योग, तो ज्ञान योग का संबंध हो जाएगा मित्रों किससे? शंकर से हो जाएगा। हाँ जी, कर्म योग तिलक से सब हो जाएगा दोस्तों। भक्ति योग किसका संभव हो जाएगा? रामानुज से। और अनासक्ति योग ये महात्मा गांधी दोस्तों। एक दो तीन चार जैसे ये लिखे हुए हैं वैसे ही है, ये क्या है आपके सत्य हैं। तो एक नंबर आंसर क्या हो जाएगा हमारा, करेक्ट हो जाएगा। एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, जैन दर्शन के अनुसार सत्य कथन आपको पहचान करनी है जैन दर्शन के अनुसार। तो धर्म और अधर्म, पुद्गल व आकाश, अस्तिकाय व काल अनास्तिकाय द्रव्य हैं, ये भी हमारा सही है सत्य कथन मित्रों। जैन दर्शन पांच महाव्रत, पांच समितियां, तीन गुप्तियां, दस धर्म सहित कुल तिरसठ उपाय बताता है, ये भी सही है दोस्तों। लोग लोग क्रोध, मान, माया, मोह को पंच कसाय कहा जाता है, तो ये डी नंबर आंसर कर लीजिएगा मित्रों। ये सारे कथन हमारे क्या हैं, ये सारे कथन हमारे सही हो जाएंगे आपके सत्य कथन। एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन है, आपको सुमेलित करना है, तो अष्टांगिक मार्ग है, ये आपको सुमेलित करना मित्रों, ये आपका हो जाएगा मध्यम मार्ग है, ये अष्टांगिक मार्ग क्या आपका मध्यम मार्ग है। और प्रतीत्य समुत्पाद हो जाएगा आपका केंद्रीय कारणता सिद्धांत हो जाएगा। क्षणिकवाद जो है आपका मित्रों हो जाएगा संसार की परिवर्तनशीलता। अर्थ क्रिया कारित्ववाद हो जाएगा आपका किसी वस्तु को उत्पन्न करने की क्षमता दोस्तों। तो दो एक चार तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों। सी नंबर आंसर क्या कर लीजिएगा, राइट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, गांधी जी के अहिंसा संबंधी अवधारणा पर किसका प्रभाव पड़ा है? तो गांधी जी की जो अहिंसा संबंधी अवधारणा पर किसका प्रभाव पड़ा था? जैन, बौद्ध, ईसाई आदि धर्मों का प्रभाव पड़ा था मित्रों। ये भी सत्य है। जो गांधी जी ने जो अहिंसा संबंधी इनकी अवधारणा थी उन पर प्रभाव किसका पड़ा? जैन का पड़ा, बौद्ध का पड़ा, ईसाइयों का पड़ा, है ना। सरमन ऑन द माउंट के प्रवचन का भी प्रभाव इनके ऊपर पड़ा था मित्रों। हाँ जी, लियो टॉलस्टॉय की पुस्तक the kingdom of God is within you का प्रभाव भी इनके ऊपर पड़ा था मित्रों। उपरोक्त सभी ये जो तीनों चीजें बातें हमारे ऊपर लिखी हुई है, इन तीनों का प्रभाव गांधी जी के जो अहिंसा संबंधी जो अवधारणा थी इनके ऊपर इसका प्रभाव पड़ा था मित्रों। एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर। सामाजिक अध्ययन के क्षेत्र हैं, तो सामाजिक अध्ययन के क्षेत्र क्या है? सभी देशों का अध्ययन करना, सभी समुदाय का अध्ययन करना, सभी विषयों का अध्ययन करना या मानव जीवन की संपूर्णता व समग्रता का अध्ययन करना ही है। जो सामाजिक अध्ययन का क्षेत्र हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा? डी नंबर आंसर। मानव जीवन की संपूर्ण व समग्रता का अध्ययन करना क्या है हमारा सामाजिक अध्ययन का ये क्षेत्र में शामिल करेंगे। बाइनिंग एंड बाइनिंग सामाजिक अध्ययन के उद्देश्य को कितने भागों में बांटता है? बाइनिंग एवं बाइनिंग जो है वो सामाजिक अध्ययन के जो उद्देश्य हैं उनको कितने भागों में बांटेगा? वो दो भागों में बांटता है। मतलब कितने भागों में बांटता है? दो भागों में वो बांटता है। एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। प्रस्तावना, प्रस्तुतिकरण, तुलना और संबंध सामान्यकरण और प्रयोग सोपान है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा हर्बर्ट उपागम। कौन है ये? इसका आंसर हो जाएगा हर्बर्ट उपागम, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, सामाजिक अध्ययन में मूल्यांकन का प्रमुख प्रयोजन है। तो मूल्यांकन का सबसे बड़ा ही काम है दोस्तों अपने सामाजिक अध्ययन के अंदर। तो इसका प्रमुख प्रयोजन पूछा गया है, तो प्रयोजन जो हमारा हो जाएगा कक्षा शिक्षण में सुधार व कार्य निष्पादन को प्रमाणित करना ही क्या है हमारा सामाजिक अध्ययन में मूल्यांकन है। दोस्तों इसका प्रयोजन क्या होता है, इसका उद्देश्य क्या होता है? उद्देश्य ये होता है कक्षा शिक्षण में जो सुधार है वो कार्य निष्पादन को प्रमाणित करना ही इसका प्रमुख उद्देश्य होता है। हाँ जी, विद्यार्थियों में सामाजिकता के गुणों का विकास करने वाली शिक्षण विधि है। तो सामाजिकता का हमने क्या करना है, गुणों का विकास करना है विद्यार्थियों में। तो कौन सा सबसे अच्छी विधि हो जाएगी मित्रों? वो हो जाएगी सामाजिक अर्थ अभिव्यक्ति हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? सामाजिक अर्थ अभिव्यक्ति हो जाएगी। सी नंबर आंसर इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा साहब। अगला क्वेश्चन आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर है। सामाजिक विज्ञान शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण योग्यता है। जो सामाजिक विज्ञान है शिक्षक की सबसे बड़ी महत्वपूर्ण योग्यता है विषय ज्ञान, अच्छा अनुशासन, सहायक सामग्री का उपयोग करने वाला या सामाजिक सक्रियता। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक सक्रियता। डी नंबर आंसर क्या हो जाएगा हमारा, करेक्ट हो जाएगा मित्रों। बालकों को आदर्श नागरिक बनाने का दायित्व किसका होना चाहिए? बालकों को आदर्श जो नागरिक है बनाने का जो दायित्व है मित्रों, सिंपल क्वेश्चन है। हाँ जी, इसका जो दायित्व किसका होगा मित्रों? दायित्व होता है समाज का। किसका समाज का मित्रों? समाज का दायित्व होता है बालकों को आदर्श नागरिक बनाना। वो समाज से ही सारी क्या चीज़ें होती है वो सीखता है इंसान, है ना। तो छोटे बच्चे क्या करते हैं, समाज से देखकर क्या करते हैं, वो सीखते रहते हैं। एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन है आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर। पर्यटन का सामाजिक विज्ञान में महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि जो पर्यटन है जो है उसका सामाजिक हमारे जो विज्ञान में महत्वपूर्ण स्थान है मित्रों। इसका रीज़न ये है, इसका रीज़न ये है कि जो प्रत्यक्ष अनुभव स्थायी होता है दोस्तों। जो पर्यटन होता है, हम घूमते हैं, उसका जो हमें अनुभव होता है वो स्थायी अनुभव होता है दोस्तों, है ना। तो एक सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, जिस विधि में छात्र में अध्यापक विचारों का आदान प्रदान करते हैं वह विधि क्या कहलाती है दोस्तों? तो वह विधि कौन सी हो जाएगी हमारी? मानसिक उद्वेलन विधि हो जाती है। कौन सी हो जाएगी? मानसिक उद्वेलन विधि। बी नंबर आंसर इसका करेक्ट कर लीजिएगा। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये सारे क्वेश्चन आपके बिल्कुल स्टैंडर्ड क्वेश्चन है मित्रों, है ना। तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें मित्रों। पाठ्य पुस्तक व अन्य सहगामी क्रियाओं के अनुभव जो छात्रों को दिए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो वो क्या कहलाते हैं मित्रों? वो कहलाते हैं आपके शैक्षिक अनुभव कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं मित्रों? शैक्षिक अनुभव कहलाते हैं। तो आपका डी नंबर आंसर क्या हो जाएगा? आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। 141 नंबर क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, किस प्रकार के पाठ्यक्रम में बालकों की अपेक्षा विषय को अधिक महत्व दिया जाता है? बालकों को कम महत्व दिया जाता है लेकिन विषय को अधिक महत्व दिया जाता है, तो वो कौन सा है? वो हो जाएगी आपकी विषय केंद्रित पाठ्यक्रम। दोस्तों हम जब विषय केंद्रित जो पाठ्यक्रम का अध्ययन करते हैं तो बालकों का हम जो क्या करते हैं कम महत्व देते हैं और विषय को क्या करते हैं अधिक महत्व देते हैं। तो आप इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा। समस्या समाधान विधि की विशेषता है, जो समस्या समाधान विशेष जो विधि है उसकी विशेषता ये हो जाएगी, इसमें विद्यार्थी का मानसिक विकास होता है मित्रों, मानसिक विकास होता है, विद्यार्थियों में स्वावलंबन की भावना का विकास होता है, ये भी सही है हमारा। इसमें विद्यार्थियों को उसकी रुचि के अनुसार विषय सामग्री प्रदान की जाती है, ये भी सही है साहब। समस्या समाधान विधि की विशेषता ये सारी अपनी क्या है, ये विशेषता है। तो डी नंबर क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों, डी नंबर करेक्ट आंसर कर लीजिएगा। हाँ जी, 143 नंबर क्वेश्चन है, वह शैक्षिक योजना जिसके अंतर्गत संपूर्ण वर्ष में चलने वाली प्रक्रिया का उल्लेख होता है। तो संपूर्ण वर्ष में चलने वाली प्रक्रिया का उल्लेख होता है तो वो कौन सी योजना हो जाती है दोस्तों? हाँ जी, वो योजना हो जाती है वार्षिक। सिंपल क्वेश्चन था, सबसे से ही पता लग गया था इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला। वार्षिक योजना होती है जो अपने एक वर्ष के अंदर क्या करते हैं, सारी जो शैक्षिक प्रक्रिया करते हैं उसको कहते हैं वार्षिक योजना। हाँ जी, 144 है, सामाजिक विषय में टीएलएम प्रयुक्त नहीं होता है। तो टीएलएम प्रयुक्त कहाँ नहीं होता है सामाजिक विषय में? चुंबकीय कपास, ग्लोब या मानचित्र या नेपियर पट्टी। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा नेपियर पट्टी, इसका करेक्ट आंसर हो जाता है नेपियर पट्टी। डी नंबर आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। अच्छे प्रश्न पत्र की क्या विशेषताएं होती हैं मित्रों? अच्छे जो प्रश्न पत्र होते हैं उनमें विशेषता होनी चाहिए, प्रश्नों को स्पष्ट स्पष्टता होनी चाहिए, है ना। प्रश्न कैसा क्या है, क्या पूछ रहा है, वो स्पष्टता होनी चाहिए। उनका स्तर सामान्य होना चाहिए, है ना। उनका स्तर कैसा होना चाहिए? सामान्य होना चाहिए मित्रों। लचीलापन होना चाहिए उसके अंदर। तो ये सारी विशेषताएं हैं किसकी? अच्छे प्रश्न पत्र की सारी विशेषताएं। तो डी नंबर क्या हो जाएगा हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन है, यदि आप कक्षा में दहेज की समस्या पर पढ़ना चाहते हैं तो आप किस विधि को सर्वश्रेष्ठ मानेंगे? यदि हमें दहेज की समस्या को पढ़ाना है तो हम किस विधि को करेंगे? पात्र भी हम पात्र के द्वारा उस विधि को क्या करेंगे? अपने समझा देंगे पूरे अपने समस्या को मित्रों। 147 नंबर क्वेश्चन है, सामाजिक ज्ञान शिक्षण हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यकता है। सामाजिक ज्ञान के लिए पूछा गया है कि सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यकता क्या होती है? सहायक सामग्री की, प्रकाश की उचित व्यवस्था, अच्छी पाठ्य पुस्तक, अच्छी भवन व्यवस्था। तो सहायक सामग्री पूरी होनी चाहिए मित्रों। क्या होनी चाहिए? सहायक सामग्री आपकी पूरी होनी चाहिए मित्रों। 148 नंबर क्वेश्चन है, करिकुलम शब्द किस भाषा का है? तो करिकुलम अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू या लैटिन मित्रों। हाँ जी, जो भी मित्र अभी तक जो चैनल के अंदर बना हुआ है, अंतिम तक मेरे साथ बना हुआ है, उसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा वो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को जरूर सारे मित्र एक बार वीडियो को जरूर लाइक करें मित्रों। और टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल के नाम से टेलीग्राम चैनल बना हुआ है, यदि आप वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो। करिकुलम शब्द की किस भाषा का है? ये करिकुलम है लैटिन भाषा का मित्रों। हाँ जी, लैटिन भाषा का आपका ये है। 149 नंबर क्वेश्चन है, कई अध्ययनों से सिद्ध हुआ है कि द्विभाषाई कुशलता वृद्धि करती है। तो क्या वृद्धि करती है? ज्ञान वृद्धि करती है, सामाजिक सहनशीलता, वैविध्य, पुनर्चिंतन या उपरोक्त सभी दोस्तों। तो ये सारी क्या करती है? सभी की ये वृद्धि करती है। तो आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर, है ना। तो इसका हो जाएगा आपका डी नंबर आंसर करेक्ट हो जाएगा। हाँ जी, लास्ट क्वेश्चन है मित्रों, प्रत्येक विषय के शिक्षण के लक्ष्यों का निर्धारण डॉट डॉट के उद्देश्यों के आधार पर किया जाता है। तो असामान्य शिक्षा, सामान्य शिक्षा, उद्देशिक शिक्षा, उनमें से कोई नहीं मित्रों। हाँ जी, आप जो ये तो है एसएसटी सेकंड ग्रेड के लिए, और जो फर्स्ट पेपर हमारा सेकंड ग्रेड शिक्षक के लिए जो फर्स्ट पेपर है उसके भी मैंने मॉडल पर डाल रखे हैं, उस पर मॉडल पर मैं निरंतर डाल रहा हूँ, वो भी आप अध्ययन कर लें, उसकी भी प्ले लिस्ट यूट्यूब चैनल के अंदर बनी हुई है, उसको भी आप अध्ययन जरूर करें मित्रों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सामान्य शिक्षा, बी नंबर आपका क्या हो जाएगा आंसर करेक्ट हो जाएगा। हाँ जी, अंतिम तक देखने के लिए सभी मित्रों का धन्यवाद तहे दिल से, thank you so much मित्रों।